हाँ जी नेक्स्ट टोपिक है पावरी ना फोर्स मेकैनिकल ओसिलेटर पावर अपने कोले किया इस दिफाइड ऐस दा रेट ओफ दूइंग वर्क स्पोर्स ओसिलेटर नू आपा ज्राइब कर रहे हैं विद फोर्स F is equals to F0 cos omega t देना देन डिस्प्लेसमेंट किया जेगी X is equals to F0 upon omega Zm into sin omega t minus 5 Zm अपने कोले एस दिफेशन देवीच है गा mechanical impedance एस दी वैली है कि Zm is equals to root r square plus omega m minus s upon omega the square अगर तो अटिकल डिस्प्लेसमें डिस्टरं से ट्रेवल किता है गा oscillator ने डिस्प्लेस होया अपनी डिस्टरं से dx देना दन वर्क दन कियागा dw is equals to Fdx उन पावर तो डेकले किया dw upon dt time rate of doing work एस नों अपनी dt देना दिवाइड करांगी दन पावर इस equals to Fdx upon dt हुँँ एस वली जड़ी equation है एस तो अपनी dt दे वैली कल्कुलेट करांगी ओस दी वैली आजेगी F0 upon Zm into cos omega t minus 5 एवली dx upon dt दे वैली और F दी वैली ओपन सब्सिटोट करांगी एस equation दे विच देन पावर आजेगी पावर इस equals to F0 square upon Zm into cos omega t into cos omega t minus 5 average power over one time period is given by P average is equals to 1 by t 0 to t integration of P dt P di value substitute करांगी then P average is equals to F0 square upon T Zm 0 to t integration cos omega t into cos omega t cos 5 plus sin omega t into sin 5 into dt एवला cos omega t as a t is है cos omega t minus 5 नूँ आपकी लिख सकते हैं इते formula open किते हैं next अपने को लेकी है एस नूँ आपके multiply करांगी प्रेक्ट दे अंदर लेके जमागी then F0 square upon T Zm 0 to t integration cos square omega t cos 5 plus cos omega t sin omega t into sin 5 हुन तो डेको लेकी है cos square omega t नूँ आपकी लिख से दे 1 plus cos 2 omega t upon 2 cos 5 as that is एस दे विच sin 5 as that is cos omega t into sin omega t sin 2 omega t upon 2 रह जेगा उस्तो बात अपने जड़ा dT है उसनु आपका multiply करांगी यह वाली पूरा प्रेक्ट ओपन करांगे then P average is equals to P north square upon 2 T Zm cos 5 0 to t integration dT plus cos 5 0 to t integration cos 2 omega t into dT plus sin 5 0 to t integration sin 2 omega dT cos omega t dt into sin 2 omega t into dT इस दे इंड़ा जेगी 0 then P average is equals to F north square upon 2 T Zm into cos 5 into आपली dT दे इंड़ा जेगी only t और स्वादा पलेमेर्स पर पूरा जेगी 0 to t then P average is equals to F north square upon 2 Zm into cos 5 इतो अड़कोल P average दी value आगी ठीक है ए अपनों की दे रही है जिन्नी energy dispate हो रही है per time period देना उन cos 5a जे विच पावर फेक्टर है ते 5 phase difference है बिट्वीन दा force and displacement नेक्स्ट है के variation of power average power with the driving force frequency फ्रिकेंसी दे नल की जड़ी variation आ रही है average power दी आपा देखांगी उन तो अड़कोल 105 अपन लास्ट जड़े टॉपिक किते होजे विचे किता सी 105 अपन लास्ट जड़े ट्रेंगल देवेच पावर फेक्टर दी जड़ी value है अपा किमें calculate करांगी स्पोस दा डेखले r है ठीक है ए हैगा omega m o minus s upon omega देन cos 5 अपा value calculate कार सकते है r upon r square plus omega square omega m o minus s upon omega dh square dh power 1 by 2 घुँँ ए वाली जड़ी term है उसनों अपा zm बूट करांगे जोदों अपने कोल फ्रिकेंसी है गे driving frequency ओस दी values दो अड़े कोले low है देन s upon जड़ी omega वाली term दो dominate करेगी ठीक है जोदों अपने कोल driving frequency low values है देन आवली s upon omega वाली term dominate करेगी उसनों आपका कहांगे stiffness control oscillator उसिलेटर हुन suppose omega दी value 0 है then assume infinite रहे जेगा ते zm दी value अपने को लेकिया जेगी infinite impedance इंफनाइट है ते cos phi आजेगा 0 means low value frequencies low value दे उपर अपने जड़ी पापर इस पेस्ट ना उसमाल हो रहे उसनों आपका निगलीजिवल कार सकते हैं निगलेक्ट कार सकते हैं हाई frequency दे उपर हाई दे उपर हुन omega तो डेकोल इंफनाइट है छीक है इंफनाइट एस ओपन omega वली धम नहीं आएगी एजे विचे ओमेगा M वाली ज़ी टम में डॉमिनेट करेगी देन ओवले उसिलेटर नू कहांगे इनर्शिया कंट्रोल हुन एजे विचे जडम दी वेल्यू अगेन इंफनाइट नू कर्स्पोंड कर रहे है देट मीज अपने गलो कॉस फाइद वेल्यू किया जरी है जीरू मीज लो वेरी वेरी हाई वेल्यू अफ ड्राइविंग फोर्स देपर पावर जरी डिस्पेट हो रहे है उस दी वेल्यू भी स्मॉल है नेक्स्ट पगाले कर ये अरदा फ्रिकेंसी इकल तू नेचरलल फ्रिकेंसी ओफ अंडम् डाउसिलेट है जो आवल जड़ी फ्रिकेंसी है और इकल तू रखांगे नेचरलल फ्रिकेंसी देगे देन ओमेगा इस इकास्टू ओमेगा नॉट इस इकास्टू रूट स अपन एम एज इफ ची जड़ी रेक्टेंस वाले टर्म हैं ओमेगा एमो माइनस स अपन ओमेगा वैनिश हो जेगी ते जेट डेम दी वेली इकल डू आजेगी आर दी ठीक है पावर फेक्टर नूँ अगर आपा एककोल रखे वान दे देन पावर जड़ी है गिए सप्पलाई टू दा ओसिलेटर ओस इवेली अपनिकोले मेक्सिमम आएके ओस इवेली हाई हो जेगी देन पी मेक्सिमम इस एकस्टू अफ नॉट स्केर अपाउन टू आर जेट अम दी वेली नूँ अपा आर पूट करांगे जेवेच ते कॉस फाई जड़ा पावर फेक्टर होजी वेली आजेगी अपनिकोले वान पावर होँ तники कले मेक्सिमम आए 가까ओ जदो फृकर है किल टू नैच्चूरल फृकर है तोड़ WOW वेली आएगी उसटू आपनिकोले मेक्सिमम बैली आएगी F0 upon F0 square upon 2R next है कि total total energy dispatch over one cycle और one time period energy dispatch के जएकोल है कि P average into time दे ठीक है हुँन ताट है कोल जिन्नी energy dispatch हो रही है एक cycle दे वेच OZ value is equals to P average into T then P average value अपा calculate किती है F0 square upon 2ZM into cos phi cos phi दी पहली substitute कर सकते है R upon ZM then P average is equals to F0 square R upon 2ZM square then U दी value किया जगे थे अपा P average दी पहली substitute करांगे F0 square R upon 2ZM square into T एवली term एवली जडी केशन है एजी right hand side दे वेच multiply दी डिवाइड करांगे omega square दी then U is equals to F0 square R upon 2 omega ZM square into omega square into T omega T नो अपा 2 pi पुट कर सकते है then omega square T नो की लिखांगे omega into T pi then U is equals to pi omega R into F0 square upon omega ZM square F0 upon omega ZM square नो आपा amplitude पुट कर सकते है then U is equals to pi omega R into A square A जे वीच अपने कोल total energy दी value आगी over one cycle दे वीच हुन अनदर वेदी नाला पज़ेड है एक्स्प्रेशन है यू देली की मिक लिख सकते है ओ तो टेकोले है गाए हुन X दी value है कि displacement F0 upon omega ZM into sin omega T minus 5 जो दो A दी value maximum है ठीक है A maximum है means X दी जड़ी value हो maximum होनी चाहिए maximum कोदो है कि जदो अपने कोल साइन वाली टम दी जड़ी value हो वान दी कोल है that means A वाली टम जड़ी maximum है ओकी जड़ी जड़ी आगी ए दे then A is equals to A X maximum is equals to F0 upon omega ZM दे हुन जड़ी तो टेकोल X दी value maximum है then A वाली जड़ी denominator दे वीच term है minimum होनी चाहिए omega ZM minimum होना चाहिए then A is equals to F0 upon omega ZM minimum ठीके then U is equals to pi omega R X दी X maximum दी square दी ए दी जगाते आपा R maximum पुट कर सकती है ओस्तो बाद है कि तो टेकोले bandwidth bandwidth की यह हुन variation आपमा शो करांगे जड़ा लास्ट दे वीचे किता सी variation with the frequency योदा पाबर सप्लाई to the oscillator by the driving force यह जड़ा वीचे जड़ा आपा find out किता हो कि यह जिनने आपा पाबर सप्लाई का रहे हो maximum कदो होगी ओसी बेली maximum के कदो है F0 square upon 2R ते जो दो आपने जड़ी frequency है omega 0 means natural frequency natural omega 0 दो frequencies omega 1 ते omega 2 ला लिया आपा omega 0 रे दुनों साइड आपा दो frequencies लाएके चल लिया जित्ते जड़ी अपने जड़ी PE average है यह अपने कोल PE average दी value maximum सीगी F0 square upon 2R जो दो एवाली value अपने कोले half होनी चाहिती है maximum value की निए F0 square upon 2R आदो frequencies आपा इस पॉइंट नाड़ो इनना दोने पॉइंट तो जड़ी value है average बावर्दी और हाफ होनी चाहिती है then omega 2 minus omega 1 तो आपा की कहांगे bandwidth यह frequencies के में दी है जिस दे उपर जड़ी PE average value हो हाफ होनी चाहिती है maximum value दे नाड़ो then bandwidth नो define करांगे as a difference between the frequencies of the driving force on either side of the velocity resonance frequency omega 0 at which the average power supply to the oscillator reduce to half its maximum value means अगर एथे अपने कोले maximum value हाओ the value F0 square upon 2R है आपली frequencies हागी है एमेदी यह frequencies जित्थे अपने जड़ी PE average value हागी है reduce होरी हाफ देनार एस नू मतल 1 by 2 होरी है ठीक है ताह एफ जड़ी रज़ी के F0 square upon 4 है यह frequencies दा जड़ी डिफ्रेंस है ओ ताह ड़ी की है गए band width है next है का quality factor quality factor of a forced oscillator quality factor नो आपकी में define करांगे Q is equals to 2pi into average energy stored in oscillator upon energy dispatch per cycle देना then Q is equals to 2pi U average upon P average into time driving force है जड़ी अपने कोले suppose F is equals to F0 cos omega t है then displacement आज़ेगे F0 upon omega zm into sin omega t minus 5 जड़ी एनर्जी है गे total energy oscillator दी वो दो पार्ट से विच आ रही है तो देखोले 1 by 2m dx upon dt plus 1 by 2s x एस दी विच आवली x है गिए और आपड डेरिवेटिव करांगे x सी value substitute करांगे एस equation दे विच देन अपने कोले value आज़ेगी 1 by 2m F0 upon zm d square cos square omega t minus 5 plus 1 by 2s F0 upon zm d square sin square omega t minus 5 यू average दे लेए अपन किया एवली जड़ी value है गिया यू दी integrate करांगे 0 त लेके t तक 1 by t देना multiply करांगे देन यू average दी value आपड केलकुलेट करांगे ओजी value देखले किया ज़ेगी यू average is equals to 1 by 2 1 by t into 1 by 4 m F0 upon zm d square into t plus 1 by 4 S F0 square upon omega square zm square into t एजे विच F0 upon zm d square आपड कमन करांगे नाल हैग 1 by 4 देन देखले किया जएगा एजे विच जदो आपड कमन लमांगे तरम रहे ज़ेगी M plus S upon omega square ओस्तो बाद आपा M नू कमन लमांगे देन यू average आजेगा M upon 4 F0 square upon zm square into 1 plus S upon M upon omega square S upon M upon omega naught square पुट कहा सकते देन यू average is equals to M upon 4 F0 square upon zm square into 1 plus omega naught square upon omega square ये तो अदेकले U average दी रहे लिविया पी आवरेज अपने कोले की है गया value F0 square upon 2 zm into cos 5 cos 5 दी value substitute करांगे R upon zm then P average is equal to F0 square upon zm square into R by 2 P average दी value तो U average दी value अपा substitute करांगे first equation quality वाले फेक्टर दे विचे Q दी value दे विचे then Q is equals to omega M upon 2R into 1 plus omega naught square upon omega square ये है गया Q value quality factor of forced oscillator हुन जदो resonance resonance means जदो अपने जड़ी frequency and natural frequency देकल है omega नू omega naught square omega naught दे value देकल पुट करांगे then Q दी value आज़ेगे omega naught M upon 2R into 1 plus omega naught square upon omega naught square ठीके omega दे आवली term cancel हो जगी then 1 plus 1 अपने को लगी रहाज़ेगा 2 ते 2 दे null to cancel ते क्यूदी value आज़ेगी omega naught upon M omega naught into M upon R ये हैगा damned oscillator दे बिल्कुल same expression है quality factor दे लेग